हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। तो भैया पब्लिक की डिमांड पे फिर से लौट आई है toyota innova crysta और हम जो इस समय इसका वेरिएंट देख रहे हैं, इसका top of the line variant Z X variant देख रहे हैं। जेड एक्स केवल 7 seater में ही आपको देखने को मिलता है और ये कलर है इसका वाइट, एक और कलर इधर आया हुआ है, इसका ये ब्लैक कलर आया है, इसकी भी रिव्यू मैंने ऑलरेडी डाल रखी है। आज हम कवर करेंगे इसका वाइट कलर। Price की बात करें तो 26,05,000 इसका एक्स शोरूम प्राइस है और ऑन रोड ग्वालियर में जाता है 31.74 लाख और आपके स्टेट में थोड़ा बहुत 19-20 चेंजेस हो सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इसी को कवर करेंगे, 32 लाख में क्या क्या मिलता है वो देखेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि लोग इस गाड़ी के पीछे क्यों इतने दीवाने हैं। और शुरुआत करेंगे इसके की फॉब से। बेसिक सा की फॉब, कोई भी आपको चेंजेस वगैरह यहाँ देखने को नहीं मिलते हैं। लॉक अनलॉक का बटन, टोयोटा का लोगो, इनोवा की बैजिंग। फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो आपको 1830 एम एम की चौड़ाई के साथ कुछ इस तरह की फ्रंट प्रोफाइल आपको देखने को मिलती है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में आपको पूरी ग्रिल देखने को मिलेगी, टोयोटा का लोगो ऑफर किया जाता है। क्रोम में आप ये वाला पार्ट देखेंगे काफ़ी बढ़िया लग रहा है और उसी के किनारे किनारे ये मैट ब्लैक में है, glossy black, chrome, matte black काफ़ी बढ़िया लगता है। नंबर प्लेट की पोजीशनिंग देख पाएंगे, आपको फ्रंट में केवल दो पार्किंग सेंसर्स आपको यहाँ देखने को मिलते हैं दोस्तों। वहीं नीचे देखेंगे तो आपको क्रिस्टा की बैजिंग देखने को मिलेगी। फ्रंट का जो बम्पर है आपका मैट ब्लैक फिनिश में है, यहाँ रेडिएटर ग्रिल कुछ इस तरह से है और क्रोम का यूज़ काफ़ी बढ़िया से किया गया है। यहाँ अंडर बॉडी देख लीजिए, टो हुक वगैरह आपको देखो फ्रंट में दो टो हुक देखने को मिलते हैं। टो हुक है ना, हाँ टो हुक ही है। बाकी एक बार बोनेट देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको बोनेट है, एकदम वही बेसिक सा बोनेट है। ये क्रीचेस काफ़ी बढ़िया इसकी लुक्स को इन्हांस कर देती है। लाइट सेटअप की बात कर ली जाए तो देखो आपको यहाँ पे प्रोजेक्टर और हेलोजन का लाइट सेटअप देखने को मिलेगा। ये आपका प्रोजेक्टर एलईडी है, हेलोजन में आपके रिफ्लेक्टर बेस्ड है, ये आपको क्रोम का यूज़ देखने को मिलता है। यहाँ पे आपके एलईडी डीआरएल्स। नीचे आएंगे तो आपको देखो हेलोजन में ही फॉग लैम्प और हेलोजन में ही आपके इंडिकेटर्स, किनारे किनारे क्रोम की पट्टी काफ़ी बढ़िया लगती है। फ्रंट प्रोफाइल के बारे में आपकी क्या राय है एक बार कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी ऊपर आपको बढ़िया वाले फ्रेमलेस वाइपर्स, रेन सेंसिंग नहीं है, आपको रूफ रेल भी नहीं मिलेगी, शार्क फिन एंटीना भी देखने को नहीं मिलेगा। तो कुछ इस तरह से आपकी कंप्लीट फ्रंट प्रोफाइल है। इसके बारे में आपकी जो राय है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। बात कर ली जाए इसके साइड प्रोफाइल की तो 4735 mm की कुल लंबाई आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो केवल विंडो लाइन पे क्रोम मिलेगा, आपके डोर हैंडल्स पे क्रोम मिलेगा और कहीं भी आपको क्रोम देखने को नहीं मिलेगा। नीचे देखो साइड क्लैडिंग में भी कोई क्रोम नहीं है। मैट ब्लैक फिनिश में आपको सारे ये देखो पिलर्स देखने को मिलते हैं। ये वाला पिलर आपको, ये वाला विंडो आपको दो पार्ट में डिवाइडेड है। ऊपर देख लीजिए, देख लीजिए कुछ भी नहीं है ऊपर, केवल एंटीना देखने को मिलता है। बात कर लीजिए इसके ओ आर बी एम तो आप देख सकते हैं फुल क्रोम के साथ ओ आर बी एम्स देखने को मिलते हैं। ये रहा आपका एलईडी में टर्न इंडिकेटर, कोई भी आपको 360 डिग्री कैमरा वगैरह और पडल लैम्प, पडल लैम्प देखने को मिलता है। देखो यहाँ पे आपको टॉप वेरिएंट में पडल लैम्प देखने को मिलेगा, नहीं दिख रहा है? मैं दिखाता हूँ एक सेकंड ना, दिख रहा है? ये रहा आपका पडल लैम्प जो काफ़ी बढ़िया लगता है, लुक को इन्हांस कर देता है। बाकी ये रहे आपके क्रोम में door handle with request sensor जो काफ़ी बढ़िया लगते हैं। साइड प्रोफाइल हो गई, बात कर ली जाए इसके टायर्स की तो यहाँ पे देखो आपको ब्रिजस्टोन के टायर्स देखने को मिलते हैं। टायर का साइज है आपका दो सौ पंद्रह पचपन आर सत्रह सेवनटीन इंचेस के हैं। डुअल कलर में आपको डायमंड कट अलॉयज देखने को मिलते हैं, फ्रंट में डिस्क और रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स ऑफर किए जाते हैं। अभी दिखा देता हूँ। आर्चेज आपके बॉडी कलर में ही देखने को मिलते हैं दोस्तों। रियर में देख लो, यहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक्स है ना, ड्रम ब्रेक्स हैं, ठीक है। अब क्वार्टर पैनल देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। बात कर लीजिए इसके रियर प्रोफाइल की, तो कुल ऊंचाई सत्रह सौ पचानवे एम एम की है और ऐसी रियर प्रोफाइल ऑफर करती है। Wiper, defogger, high mount stop lamp, antenna आपको देखने को मिलेगा। साइड से देख लीजिए, आपको स्पॉइलर भी देखने को मिलेगा। लाइट सेटअप की बात कर ली जाए तो सब कुछ आपको यहाँ पे हेलोजन में देखने को मिलता है। innova crysta की बैजिंग है, टोयोटा की बैजिंग है। इधर आप देखिए 2.4 डीजल इंजन है ये इसका। बाकी इधर हेलोजन में आपको इंडिकेटर्स, नीचे आपको रिफ्लेक्टर्स, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, नीचे आप स्पेयर टायर देख लीजिए, स्पेयर टायर आपका एकदम सेम साइज का है लेकिन स्टील है। और ये रहा साइलेंसर और एक टो हुक आपको इधर देखने को मिल जाएगा दोस्तों। वहीं दूसरी तरफ आएंगे तो देखो यहाँ पे आपको फ्यूल लिड देखने को मिलेगा। डीजल टैंक है, डीजल में ही आता है। पचपन लीटर की इसकी पूरी कैपेसिटी है, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं इसके बूट की। तो कुछ इस तरह से आपको बूट स्पेस मिलने वाला है। 300 लीटर का बूट स्पेस आपको ऑफर किया जाता है। बाकी इंटीरियर्स देख लो, टैन कलर में इंटीरियर्स काफ़ी बढ़िया लगता है। ये जो रियर की सीट्स हैं, चाहे तो आप इसको ऐसे फोल्ड कर लो, चाहे तो आप इसको ऐसे उठा लो, ठीक है। उठाने के बाद अच्छा खासा स्पेस बन जाता है। बाकी आप इसको ऐसे खड़ा करके तीसरी रो में बंदा बैठा सकते हैं। तीनों के लिए हेडरेस्ट मिलता है, तीसरा हेडरेस्ट ये पड़ा, आप लेकिन इसको लगाएंगे उसके बाद दूसरा वाला बंदा कहाँ बैठेगा ये सोचने की बात है। एक लैंप हेलोजन में, इधर आपको देखो मैं दिखाता हूँ, इधर आपको बाकी का ताम झाम देखने को मिलता है, दिखाता हूँ एक सेकेंड। ये देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको इधर सामान भी रखा हुआ मिलता है, तो बंद कर देते हैं। बाकी और कुछ यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है दोस्तों, ठीक है। ये रहा हैंडल, इसको पकड़ के आप इसे बंद कर लीजिए। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। रिक्वेस्ट सेंसर, क्रोम में आपका डोर हैंडल्स, डोर देख लीजिए कुछ इस तरह से आपको यहाँ देखने को मिलता है, जो काफ़ी बढ़िया लगता है। यहाँ पे आपको देखो ये वाला पोर्शन आपका सॉफ्ट है, ये हार्ड है। क्रोम में हैंडल, पावर विंडो के कंट्रोल सारे सारे वन टच है। ये आपका सिल्वर सैटिन, डल सिल्वर कह सकते हैं इसे। आपके ये लॉक अनलॉक का बटन, ओ आर वी एम के कंट्रोल्स, बॉटल होल्डर की प्लेसमेंट, अम्ब्रेला होल्डर तो शायद ही आएगा यहाँ पे। स्पीकर्स की प्लेसमेंट, शायद छः स्पीकर्स आपको इस वेरिएंट में देखने को मिलते हैं। सीट्स आपकी इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल देखने को मिलती है। एक बार इसका फैब्रिक देख लो, टैन कलर में फैब्रिक है आपका, परफोरेटेड है, काफ़ी बढ़िया आपको देखने को लगता है। इंटीरियर्स भी देखिए, ब्लैक और टैन कलर में काफ़ी बढ़िया लगता है दोस्तों। इधर fuel lid opener, engine bay opener, park assist, front के पार्किंग सेंसर्स के लिए आपका यूरिया वगैरह फिलअप करने के लिए वो इंडिकेटर है, ठीक है। बाकी इग्निशन स्विच और उसके किनारे किनारे क्रोम। थोड़ा सा देखो यहाँ पे आपको स्पेस मिलता है। ये टेक्सचर यहाँ पे ब्राउनिश रेड में आपको देखने को मिलेगा। एसी के वेंट्स मिलेंगे। डैशबोर्ड पे नज़र मार लीजिए, कुछ इस तरह का आपको डैशबोर्ड मिलने वाला है। बैठ जाते हैं अंदर।
अंदर बैठेंगे तो कुछ इस तरह का आपको एनालॉग क्लस्टर देखने को मिलेगा, लेकिन आप देखो ध्यान से अगर देखोगे थ्री डी डेप्थ के साथ ही आपको देखने को मिलता है। आरपीएम, इंजन हीट वगैरह दिखाएगा, बीच में आपको एक टीएफटी स्क्रीन है, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन के लिए। टेम्परेचर देखो पैंतीस डिग्री है बाहर। बाकी ये पूरा आपका स्पीडोमीटर और फ्यूल दिखाएगा कितना बचा है, ये आपका यहाँ पे चेंज करने के लिए, ठीक है, देख सकते हो। स्टीयरिंग कॉलम आपका राउंड बॉटम मिलता है और लेदर रैपिंग है, स्टिचेज आपकी कुछ इस कलर में है। टोयोटा के बैजिंग, एयरबैग की बैजिंग आपको देखने को मिल जाएगी। टोटल सात एयरबैग इस वेरिएंट में देखने को मिलते हैं। टिल्ट और टेलीस्कोपिक सपोर्ट के साथ ये स्टीयरिंग कॉलम आपको देखने को मिलता है दोस्तों। इधर आपके सारे इंफोटेनमेंट स्क्रीन के कंट्रोल, फोन रिसीव कट करने के लिए, मोड चेंज करने के लिए, वॉइस फंक्शन वगैरह है। इधर देख लीजिए आपको क्रूज वगैरह तो नहीं मिलता है। क्रूज मिलता है कि नहीं मिलता है? नहीं, क्रूज नहीं मिलता है। नहीं भाई मिलता है, क्रूज यहाँ दिया गया देखो, ठीक है। यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल देखने को मिलता है। ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स, वाइपर्स के कंट्रोल आपको देखने को मिल जाएंगे। डैशबोर्ड पे नजर मार लीजिए, कुछ इस तरह का आपको कंप्लीट डैशबोर्ड यहाँ पे देखने को मिलता है। मुझे तो पर्सनली यार इसका डैशबोर्ड बहुत बढ़िया है। टोयोटा का ये क्रिस्टा का खास तौर पे ना हमेशा से ऐसा रखा है और काफ़ी बढ़िया लगता है। इंफोटेनमेंट स्क्रीन आपको यहाँ पे एट इंचेस की मिलेगी। एंड्रॉइड ऑटो ऐप पर काफ़ी आप कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन वायरलेसली नहीं होगा। कैपेसिटिव टच स्क्रीन आपको देखने को मिलती है। बाकी आपको देखो यहाँ पे सारे ना बटन वगैरह भी दिए गए हैं। बाकी देख लो कुछ इस तरह का इंटरफेस है, बहुत बेसिक सा है। एक बार इसका रिवर्स कैमरा भी आपको दिखाई दिया जाए क्योंकि लगा हुआ है इसमें। ये देख लो कुछ इस तरह का आपको रिवर्स कैमरा देखने को मिलेगा। नॉट द बेस्ट, बस काम चलाओ, लेकिन इस प्राइस रेंज में और अच्छा दिया जा सकता था। नीचे आपको ऑटोमेटिक एसी देखने को मिल जाएंगे, उसका ये थोड़ा सा डिस्प्ले है। और नीचे आ जाएंगे तो पैसेंजर एयरबैग ऑन और ऑफ करने का फंक्शन, मोड चेंज करने का, मतलब इको मोड में डालना चाहें तो देखें यहाँ से दिखाता है, देखो दिखा रहा है ना, इको मोड में डल जाएगा। बाकी इधर आपका पावर मोड में डालना है तो ट्रैक्शन ऑफ करने के लिए, और एक बारह वोल्ट का सॉकेट, एक यूएसबी पोर्ट। बाकी आपको यहाँ पे देखो कोई भी वायरलेस चार्जिंग नहीं मिलती है, थोड़ा सा स्पेस मिलता है। फाइव स्पीड आपके manual gear box, manual hand brake, एक cup holder, soft arm rest, sliding नहीं है। इतना स्पेस आपको आर्म रेस्ट के अंदर देखने को मिल जाता है दोस्तों, ठीक है। स्टिचिंग देखो वाइट कलर में दी गई है। सीट्स आप एक बार देख लो, टैन कलर में है, कैमल कलर समझ लो, काफ़ी बढ़िया सीट्स कलर ये बहुत बढ़िया लग रहा है, ब्लैक कलर के साथ काफ़ी जचता है। इधर आपको देखो थोड़ा सा स्पेस ऊपर है और वहीं थोड़ा सा स्पेस आपको नीचे देखने को मिलता है। डैशबोर्ड पे आप ध्यान से देख लिए, सब कुछ हालांकि आपको हार्ड मिलेगा, लेकिन कलर कॉम्बिनेशन ये आपका मैट ब्लैक, सिल्वर सैटिन में, और इधर आपको ये रेड एसेंट के साथ ब्राउनिश रेड, ये आपका फिर matte black, soft matte black, ठीक है। बाकी आपका देखो ये तरह का आपका डैशबोर्ड है, बहुत ही बढ़िया डैशबोर्ड लगता है। एसी के वेंट्स, उसी किनारे किनारे पूरा ये सिल्वर की लाइन लगी है, काफ़ी बढ़िया लगती है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे आपको एक हज़ार की लाइट, क्लॉक दे रखी है जो गलत टाइम बता रही है। बाकी डैशबोर्ड पे एक बार नज़र मार लीजिए, कंसोल पे नज़र मार लीजिए, कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है। इस कंसोल के बारे में, डैशबोर्ड के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अब चलते हैं सेकंड रो में, वहाँ की बात कर लेते हैं। इधर आपको क्रोम में डोर हैंडल्स देखने को मिल जाएंगे।
दरवाज़ा देख लो, चाइल्ड लॉक, ये सॉफ्ट में है, बाकी सब हार्ड है। ये आपका वो एलिमेंट देख रहे हैं जो ब्राउन रेड, अब जो समझ लो मेरे को कलर समझ में नहीं आ रहा कौन सा है, ब्राउनिश रेड आपका मिक्स है। पावर विंडो के कंट्रोल्स, ये आपका dull satin silver handle, bottle holder, umbrella holder, यहाँ पे इमरजेंसी की लाइट दे रखी है, स्पीकर्स की प्लेसमेंट है। बाकी आप देखो बाहर से देख लो, कुछ इस तरह से आपको टैन कलर में, ब्लैक कलर में सीट्स देखने को मिलती है, प्योर लेदरेट है। अंदर घुसने से पहले मैं आपको कुछ दिखा देता हूँ, ये कितनी इंक्लाइन होती है आप देख लो, ठीक है, ये देख लो। उससे कंपेयर करेंगे तो इतनी इंक्लाइंड हो जाती है, पीछे अगर कोई नहीं बैठा है तो बड़े आराम से आप मस्ती से ना रेस्ट करते हुए जा सकते हैं। और इसको थोड़ा और पीछे कर लेंगे अगर सीट को यहाँ से, बढ़िया ही हो जाएगा। वापस खड़ा कर देते हैं। दो कैप्टन सीट्स ऑफर करी जाती हैं, ये आपका 7 seater है और केवल 7 seater में ही आता है। आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट, दोनों पैसेंजर्स के लिए आपको सीट बेल्ट, साथ ही साथ आपको हेड रेस्ट देखने को मिलता है। यहाँ पे देख लीजिए काफ़ी यूनिक पोजीशन में आपको यहाँ पे कप होल्डर्स देखने को मिलते हैं दोस्तों। चलिए अब अंदर बैठ जाते हैं और सीटिंग कंफर्ट की बात कर लेते हैं। अंदर बैठेंगे तो सबसे पहले नज़र पड़ेगी यहाँ पे दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको देखने को मिलते हैं। बाकी देख लीजिए आपको यहाँ पे एसी के वेंट्स यहाँ नहीं मिलते हैं, एक बारह वोल्ट का सॉकेट है, एसी का वेंट यहाँ ना होके आपको यहाँ दिए गए हैं ऊपर। डुअल जोन एसी है, यहाँ से भी आप देखो ऐसे चला सकते हो। बाकी साथ में देखो यहाँ पे आपको एम्बियंट लाइट भी दिख रही होगी, ब्लू कलर में एम्बियंट लाइट है जो काफ़ी बढ़िया लगती है। केबल लाइट आपको यहाँ पे हेलोजन में है, grab handles with coat hook hanger. दूसरी साइड भी सेम सेटअप है। थर्ड रो के लिए, सेकंड रो के लिए हेलोजन में ही आपको लैंप देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पे देख लीजिए आपको नी रूम में एज सच कोई कमी नहीं है, थाई सपोर्ट में और लेग रूम में भी कोई कमी नहीं है दोस्तों, ठीक है। आर्म रेस्ट ये देखो बढ़िया सा आर्म रेस्ट है, थोड़ा पतला आर्म रेस्ट है, थोड़ा और चौड़ा होना चाहिए था। फ्रंट में आपको मैगजीन होल्डर मिलता है, इधर भी आपको मैगजीन होल्डर मिलता है। एक स्पेशल चीज़ आप देख लो, ये टेबल मिलती है, इसमें आपको देखो फोल्डिंग टेबल के साथ यहाँ पे आपको कप होल्डर मिलता है। और मैक्स कैपेसिटी आपकी देखो 10 किलो की यहाँ पे शो कर रहा है। इसको यहाँ से दबा के आप नीचे गिरा सकते हैं। ये एलिमेंट यहाँ पे दिया है, काफ़ी बढ़िया है। सीट्स का कलर देख लीजिए, डुअल टोन में है, आपको इस तरह से देखने को मिलता है। ये आप इससे चाहो तो आगे पीछे आपको ये फैसिलिटी दी हुई है, ये देख रहे हो, इसको पकड़ के आप ना आगे पीछे कर सकते हो अपने हिसाब से। इलेक्ट्रिकली नहीं है लेकिन ये फीचर काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। डैशबोर्ड देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको कंप्लीट डैशबोर्ड नजर आने वाला है। बात कर लीजिए इसके थर्ड रो की, लेकिन पहले एक्सेस कैसे करना है ये बताता हूँ। थर्ड रो को एक्सेस करना है तो आप इसको टम्बल करेंगे, टम्बल करना है तो इसको ऐसे उठाइए, इसे गिरा दीजिए, ये गिरा जाए, ठीक है। इसको ऐसे आप गिरा दो तो ये आपकी टम्बल हो गई, उधर वाली भी टम्बल हो जाएगी ऐसे ही। थर्ड रो में पहले देख लो, दो आपको 50-50 स्प्लिट में सीट है, तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट है, तीसरा बड़ा ही आपको अर्ली प्लेस्ड है। और इसको भी आपने टिल्ट कर पाओगे। एक बार मैं टिल्ट करके दिखाता हूँ, पीछे जाओ भाई, पीछे पीछे पीछे, ठीक है। ये देखो कुछ इतना आप टिल्ट कर सकते हो और आराम से बैठ सकते हो। तीनों पैसेंजर्स के लिए आपको सीट बेल्ट देखने को मिलती है। अंदर चल लेते हैं, इधर आपको देखो कप होल्डर, थोड़ा सा स्पेस, इधर ग्रैब हैंडल्स, तीसरे तीसरे रो के लिए भी आपको एसी के वेंट्स यहाँ देखने को मिलते हैं। इधर भी सेम सेटअप आपको देखने को मिलेगा, पेपर क्लिप होल्डर। और क्या ही बात करें सिटिंग पोस्चर की, ना ही बात करें तो ज़्यादा बढ़िया है। यहाँ से देख लीजिए, इससे कुछ इस तरह का आपको यहाँ पे डैशबोर्ड देखने को मिलेगा और ये टैन कलर काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और साथ में ये आपके एसी के वेंट्स और कंप्लीट डैशबोर्ड लुक्स में काफ़ी बढ़िया लग रहा है दोस्तों। चलिए एक और चीज़ बची है, वो है इसका इंजन में। थर्ड रो में ना आपको आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट नहीं दिए, इसको बंद करते हैं। इंजन में एक्सेस करना हो तो देखो यहाँ पे आपको पुल कर दो, इंजन में एक्सेस हो जाएगा। इसका ना बोनेट बहुत भारी है दोस्तों, ठीक है, मतलब एक आदमी से तो उठता नहीं। बाकी अगर यहाँ हाइड्रोलिक स्टड दे दिया होता तो काफ़ी बढ़िया लगता। इंजन की बात करें तो आपको यहाँ पे 2.4 लीटर का टर्बो डीजल 4 सिलेंडर इंजन देखने को मिलेगा, जो 147 bhp की पावर और 343 न्यूटन मीटर का टॉर्क देगा। फ्यूल टैंक कैपेसिटी 55 लीटर की आपको देखने को मिल जाती है दोस्तों। बाकी लेआउट वगैरह एक बार अच्छे से देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे कोई भी आपको कवरिंग वगैरह प्रोवाइड नहीं करी गई है। बाकी इंसुलेशन और डैम्पिंग आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। ये रॉड देख रहे हो, अभी इससे टेढ़ी होने लगी है इसके वजह से। तो दोस्तों ये थी आपकी Toyota Innova Crysta top model Z X seven seater, बत्तीस lakh on road. Price justified है कि नहीं वो आप डिसाइड करिए। इस बारे इस कार के बारे में आपकी जो भी राय है कमेंट्स में आप पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।